हम Swami Paramatmananda Saraswati हैं। ब्रह्मलीन ब्रह्मनिष्ठ स्थित प्रज्ञ परम पूज्य स्वामी दयानंद जी के हम शिष्य हैं। परम पूज्य स्वामी दयानंद जी एक बड़े महान शिक्षक थे वेदांत के। वो हमारी परंपरा में वो तीन साल का अभ्यासक्रम चलाते थे। युवाओं को, पुरुष एवं महिलाओं को, जो मिनिमम ग्रेजुएट हो, थोड़ा जीवन में साफल्य प्राप्त किया हो और जिनके जीवन में वैराग्य सोचने के बाद विवेक से पैदा हुआ हो, इनको एडमिशन देके पचास साठ पैंसठ ऐसे जैसे लग मिले, इस प्रकार से तीन साल का अभ्यासक्रम होता था। तीन साल में हम प्रस्थान त्रयी पढ़ते हैं और भाष्य के साथ पूरी पढ़ते हैं। उपनिषद में एक दो उपनिषद नहीं होते, तीन चार दो तीन छांदोग्य है, बृहदारण्यक इतने बड़े, लेकिन मांडुक्य, तैत्तिरीय इत्यादि हो जाते हैं। तो पूरा डिसिप्लिन वाला अभ्यासक्रम रहता है, कोई छुट्टी बुट्टी नहीं होती, वेकेशन नहीं होता, सिर्फ पढ़ना होता है। ऐसे उन्होंने करीबन सात आठ कोर्स किए। वो स्वयं गुड़ीवाड़ा में एक स्वामी प्रणवानंद जी थे और हरिद्वार ऋषिकेश में परम पूज्य स्वामी तारानंद जी थे। इन दोनों से शास्त्र पढ़े थे। सो उनके ज्ञान Guru दो महात्मा थे, उनके दीक्षा Guru चिन्मय मिशन वाले परम पूज्य स्वामी चिन्मयानंद जी थे। चिन्मयानंद जी जिनके भी वैसे दीक्षा Guru पूज्य शिवानंद जी थे, परम पूज्य शिवानंद जी, लेकिन उनके ज्ञान Guru परम पूज्य स्वामी तपोवन जी महाराज थे। तो वो पढ़े थे। और अक्सर हम हमारी परंपरा में सभी महात्मा पढ़ाने का ही काम करते हैं। सुबह शाम में दो पाठ होते हैं, मध्य में भी होते हैं, तीन पाठ दो पाठ जैसी सुविधा। हर रोज सुबह में उपनिषद का साथ उपनिषद का स्वाध्याय, शाम को गीता का, जैसी जिसकी अनुकूलता वेदांत शास्त्र का अध्ययन कराते रहते हैं। अलग अलग जगहों पे रहते हैं सन्यासीगण और पढ़ाते हैं। करीबन मेरे जैसे हमारी परंपरा में सवा दो सौ से ज़्यादा होंगे सन्यासी देश में और विदेश में, मुख्यतः पढ़ाने से जुड़े हुए, पढ़ाई से। और स्वामी जी जब जीवित थे तब उनकी चौथी पीढ़ी आ गई थी। उनके शिष्य के शिष्य के भी शिष्य को उन्होंने संन्यास दिया था, इसीलिए इतने सारे हो चुके हैं। और हमारी परंपरा में पढ़ाई में पढ़ाई के बाद दीक्षा नहीं दी जाती है, वो ऑप्शनल होता है। तो जिसको मन में ये भाव है, तैयारी है उसे और तैयार है, उसी को स्वामी जी देते थे। तो तीन साल में पचास साठ पढ़ते तो थे, लेकिन लगभग संन्यास फोर्टी फिफ्टी परसेंट का ही होता था।